अब एटम के बारे में आपको अच्छे से समझ आ गी होगी कि ए'tam क्या चीज़ है अब हम एटम के बारे में देखेंगे कि वह छोटे से जो छोटा जर्रा धा है वह किस शेप का होता है दोस्तों वह कुछ इस तरह से होता है वह इस शेप में होता है दोस्तो ये एटम की शेप है अगर मैं एटम की बात करूंगा तो वो इस तरह से उसकी मेरे माइंड में मेरे माइंड के अंदर उसकी तस्वीर बनेगी इस ये दर्मियान वाला जो दाइरा है चोटा जिसमें मैंने प्लस का निशान दिया हुआ है इसको दोस्तो न्यूकलस का नाम देते हैं ये आपका न्यूकलस है दोस्तो इसके अंदर दो जर्राइब होते हैं फस्तो दो जर्राइब में पहले को हम क्या बोलते हैं प्रोटान फस्त को हम प्रोटान बोलते हैं दोस्तो और सेकंड को हम न्यूट्रान का नाम देते हैं ये दो जर्राइब होते हैं जो के आपके नियुकलस के अंदर पाई जाते हैं और दोस्तों ये एक जर्रा है जो इस दाइरे के अंदर घूमता रहता है मूव करता रहता है दोस्तों ये मूव क्यूं कर रहा है दोस्तों ये इन दो जर्रात की वज़ा से ये मूव करता है ये दो जर्रात इसको ख खेंचते हैं ताकि यह जो एल्ख्ट्रों है यह भी इन के पास आ जाए नके ख़चाओं की वजह से यह मसलसल मूव करता रहता है यह दायरे के अंदर इस दाइरेक को कहते हैं दोस्तोंि इस दायरे और दुसे को अठों और और इसको मदार बोलेंगे और इस दाइरे के अंदर यह जो भूम रहा है इस जड्रे को दोस्तों अल्हट्रा अग्युल हम अपने टॉपिक के करीब अरह रिए यह जो उलक्ट्रॉन है दोस्तों यह जो मैंने लास पे धर्ड वाला जो जर्णा के अंदर के अंदर मुझूद है electron basically हम electrical वाले इसी electron के बारे में study करते हैं दोस्तों ये जो electron है ये basically दोस्तों किसी material का एक जर्रा है छोटा जर्रा उस जर्रे को मैं discuss कर रहा हूं वो किसी भी material का हो सकता है ये मैं बार बार आपको बता रहा हूं क्योंकि के आगे जाके हमने इस material के बारे में मजीद discuss करना है तो दोस्तों ये किसी भी material का एक छोटे से छोटा जर्रा है जिसको मैं discuss कर रहा हूं दोस्तों ये जो electron है ये इस shell के अंदर move करता रहता है ये अपने shell को छोड़ता नहीं है और जब तक ये अपने shell को नहीं छोड़ता ये static हालत में है ये stable हालत में होता है मतलब के एक बताने का मकसद ये है जैसे ये एक wire है दोस्तों हम फर्ज कर लेते हैं इस wire का ये जो conductor है इसी conductor का ये छोटे से छोटा material है ये atom है इस conductor का अब ये जो तार यहां पे पड़ी हुई है अजादाना हालत में क्या दोस्तों इसके अंदर current मजूद होगा कि दोस्तों current मजूद होगा इस star के अंदर क्यूं क्यूंके ये electron की वज़ा से ही तो current پैला होता है अब इस star के अंदर current अलरेड़ी मजूद है लेकिन वह static हालत में है वह stable हालत में है वो मूव नहीं कर रहा वो अलेक्ट्रॉन अपने शेल को छोड़ नहीं रहा वो अपने शेल के अंदर मुझूद है इसलिए स्टेबल हालत में है वो क्रेंट अभी पैदा नहीं हुआ लेकिन मुझूद है लेकिन पैदा नहीं हुआ तो दोस्तो जब ये अलेक्ट्रॉन अपने शेल को छोड़ता है अपने शेल को छोड़ के ये मूव करता है तब करेंट पैदा होती है दोस्तो मैं इसको मजीद आपको गाइड करता हूँ एक wire है दोस्तो यह एक wire है ठीक है यह wire की मैंने शेब बना ली अब इस wire के अंदर electron मुझूद है जैसे के हमने बताया कि काइनात की हर चीज atom से मिल कर बनी है और हर atom के अंदर electron मुझूद होते है ठीक है इसी तरह इस star के अंदर भी electron मुझूद है ठीक हो गए अब इस ये electron दोस्तो ये ऐसे ही बैठे बैठे अपने shell को नहीं छोड़ते जब तक के इसकी back के उपर हम कोई खास किसम का pressure नहीं देते वो pressure क्या होता है वो voltage हो सकता है वो potential difference हो सकता है दोस्तो वो कोई भी खास किसम का pressure हो सकता है वो जब हम खास किसम का pressure इस वायर को हम देते हैं तो जैसे हम इस खास किसम का जब हम pressure देते हैं तो ये electron इस वायर के अंदर से खास सिम्मत के अंदर बहना शुरू हो जाते हैं बहना जिसको हम flow का नाम देते हैं मतलब कि ये जो electron है ये flow करना शुरू हो जाते हैं खास सिम्मत के अंदर तो दोस्तों जब ये flow करना शुरू हो जाते हैं तो मेरी definition automatically complete होगी flow of electron is called current तो दोस्तों जब मेरे ये electron बेना शुरू हो जाएंगे तो मेरी current पैदा हो जाएगी तो दोस्तों ये था हमारा आज का current का topic ये इस तरह हमारी current वजूद में आती है तो दोस्तों जब मैं आपको बता रहा था कि current कैसे पैदा होगी current का वजूद क्या होगा current वो किन material किन जर्राद से मिलके बना है वो है ये electron दोस्तों ये जो electron है इसके move करने की वज़ा से आपका current वजूद में आता है और ये move क्यों करता है वो खास किसम का एक pressure होता है दोस्तों ये pressure और voltage के बारे में हमारा next topic होगा हमारा दूसरा या तीसरे lesson के अंदर हम pressure के वारे में potential difference के बारे में पढ़ेंगे कि वो जो खास किसम का ये जो pressure है ये क्या चीज़ है जिसकी वज़ा से ये हमारी current वजूद में आगी हमारे electron flow करना शुरूओगे ऐसी बैठे बैठे वो flow करना शुरूओगे और वो कौन सा ऐसा खास pressure है वो कौन सी ऐसी बला है जिसकी वज़ा से ये अलेक्टरोन हमारे मूव करना चुदी तो दोस्तो ये नेक्स्ट अलेक्चर में हम पढ़ेंगे अमीद करता हूँ दोस्तो आपको अच्छे से समझ आई होगी दोस्तो किसी किसम का कोई क्वेश्चन हो किसी किसम की कोई कन्फीजन हो तो कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताना तो एंड पे मैं आपसे एक ही रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक किया करें शेयर किया करें और सबस्क्राइब किया करें दोस्तो मेरी दौा है कि अज़र आपको हर किसम की मुझीबत परेशाने से दूर रखे और अज़र आपको अपने इवज़ और में रखे डिर सारी दौाओं के बाद मैं आपसे इजाज़ चाहूँगा आपसे